कपिल मुनी आश्रम के लाधर पर भववे कलाश्यात्रा के साथ संगीत में शिमत भाववत कथा का आयोचन शिरूप हो गया है जिसके कलाश्यात्रा धुमधाम से शी सिदिस्थान टूडियावाद से निकाली गई या आश्रम के लाधर पर भववे कथा का आयोचन किया जा रहा है और साथ जन्वरी से कथा प्रारम होगी और हजारों भगत इस भागवत कथा में प्रते दिन शामिल होगी प्रते दिन भंडारे का आयोचन भी किया जाएगा कल श्यात्रा की दिन ग्राम टूडियावाद की तरफ से भंडारे का आयोचन भी किया जाएगा जिसमें हजारों की संख्या में भगत उपस्तित होंगी और प्रशाद करेंगे यहां अरसाल की माती नकर सकनाती पर एक भगवा आयोजन चेत्रवासियों के माध्यम से किया जाता है उसी करम को आगे बढ़ाते हुए आज जो है एक्यावन स्रीमद वाकवत पता होने जा रही है यहां पर और यह कलस्यात्रा पुड़्यावद के समीत स्री वावा इस्तान है वहां से स्री कपलमुनी इस्तान तक निकाली गई भागवत कता कब से और कब तक चलेगी यह आज से आज कलस्यात्रा है आज से ही आरंब है और 14 जनवरी तक यह चालू रहेगी एक सो आठ कलस्यात्रा तलस्थे और चववन जज्वान है जो चववन स्रीमत भागवत का मूल पाठ कथा के साथ संपन्द होने जा रहा है जिसमें नित्य भंडारा शेत्रवासियों की तरफ से दिया जा रहा है आज प्रथम दिन का भंडारा टोड़्याओत की तरफ से है इसी प्रकार से क्रमबध सभी गाओं की तरफ से एक एक दिन भंडारा दिया जाएगा और यह कारिकरम विगत कई वर्सों से मकर संक्रांती के पाउन पर पर किया जाता है जिसमें इस सस्टम महामोसो है जो मनाया जा रहा है बड़े धुमधाम के साथ में सारे छेत्रवार्शियों का वड़ा सहयोग है और कपिमन भगवान की वड़ी कृपा है और मैं जनता जन मार्दन वार्शियों से आवाहन करूंगा इस अभी जनता कौन सी भागवत कता है कितनी कितनी होगी सिर्मत भागवत सब्ताह ग्यान महायव्य कब से चल रही है आज से प्रारण हो जो कब तक चलेगी यह चलेगी 14 तारिफ तक बताया जा रहा है यहां पर यह एक्यावन भ भागवत का मूल पाठ हो रहा है अच्छा कब तक चलेंगी यह चौदा तारिफ तक चौदा तारिफ तक चलेगी